वैक्यूम पैकेजिंग मशीन इसस से एमसी बी इसे चालू करना पड़ेगा जुट से पहले इसे हमने चालू किया चालू करने के बाद मैं तोट स्क्रीन आपको ऐसी दिखेगी यह हमें जो है सीलिंग टेमरेचर है उसके बाद में यह वैक्यूम है वैक्यूम के बाद मेंये १ whao यहाँ पे वैक्युम टाइम डारा जाता है अगनिऊ सेट के दिया इसको बढआना है तो इसके लिए एखो दे रखा है माइनस के लिए रहो दे रखा है यह हम इर फंदरा सेक्ट कर दिया है उसके बाद मैं अभी यह वाला जो है यह है सीलिंग तैम् यह 2.1 सेक्ट कर रखा है बिकास्ट we are using vacuum pouches और यह यह इसे प्लस माइनस से इसके होता है उसके बाद मैं अब आ जाते हैं तो यह जो है लो मीडियम हाई पर रहता है इसे हमेशे मीडियम पर रखने का ज्यादा बेटर रहता है अब बिल शो यू हो दो मशीन पैक्स दो राइस पॉच अभी राइस पॉच हम लोग आपको करके दिखाएंगे अजरे डाइस पाइनदेट उपान सो भाइनदेट था सैज रहता है इसमें जो mountain आप इसे ज़कती मोशी दो कैसे राइए ओनाफर राइस में हीर यहाज़ जा रहता करेंगे अब तीन पाउं तो हम इस राइक के लगाएंगे अब देख सकते आसानी से रखागा और फिर बिद्विनों में जगह बचीए करेंगे अब हमने जो आपको बताया था टाइम जो साइट किया हुआ है इसे हमने 15 से कर दिया इसे 2 से कंड पर रहने दिया यहां मेडियम पर रखा अब जैसे हम मशीन लॉक करेंगे अब जैसे हम मशीन का ठाट करना चाले यह हम एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ यू से रख पॉइंट जैसा हो दाता है इतना एक एक दाने का इंप्रेशन आजाता है अब कोई साथी पाउस उठाके देख लिए इससे शेल लाइफ भी बढ़ जाती है यह नहीं लगके और इसका आप भी चीजों में यूज कर सकते हैं जैसे डीरी प्रोड़क्स हो गया आपका पनीर हो गया पनीर के बाद में आपके सोया चंक्स हो गया फिर उसके बाद में आप खाकरा इसमें पैक कर सकते हैं आप इसमें अनार पैक कर सकते हैं इसमें आप खजूर पैक कर सक पर अख्रोड गिरी और इसके लावा भी हम लोग के पास में बहुत सारी मशीन है तो यह वैक्यूम पैकेजिंग मशीन साइज 500 बाइ 500 झालच झालच в जयर देना करें जो कें पास में पैक البड्सप्राइब गिर भी हम जो टुझ में में गिरी Māy experi इसके वह भी हम ख़या हम जो जो गोहाँ जो तो जो जो शो बunft enc में जो Rice Susan